नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता है भारत और नेपाल ये काफ़ी ज़्यादा करीबी दोस्त हैं बहुत लंबे समय से, लेकिन पिछले 5-6 वर्षों में अगर आप देखेंगे और स्पेशली मैं बात कर रहा हूं 2015 के बाद से, जब से नेपाल के अंदर नया संविधान आया है और आपको पता होगा KP Sharma Oli लंबे समय से प्राइम मिनिस्टर थे वहां के, तो दोनों देश के जो रिलेशन है वो बहुत ज़्यादा खराब हुए थे। लेकिन अब क्या हुआ है, लेटेस्ट यहां पर यह खबर आई है कि जो KP Sharma Oli हैं उनके द्वारा कुछ ऐसा बयान दिया गया है जो कि फर्दर दोनों देश के जो करीबी रिश्ते हैं उसको खराब कर सकता है। बेसिकली उन्होंने ये कहा है कि 2015 में S Jaishankar साहब, मैं आपको बता दूं कि S Jaishankar उस समय फॉरेन सेक्रेटरी हुआ करते थे, तो उनके द्वारा थ्रेटन किया गया था, धमकाया गया था नेपाल को कि अगर आप ये कॉन्स्टिट्यूशन अपनाते हो तो ये नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेज होगा इसका, ये सही नहीं होगा। यहां पर आप देख सकते हैं Jaishankar warned us against adopting constitution in 2015, ऐसा KP Sharma Oli का कहना है। तो इसके बारे में ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट से देखेंगे कि एग्जैक्टली उन्होंने इस चीज को क्यों कहा है और 2015 के कॉन्टेक्स्ट से हम समझ लेंगे कि एग्जैक्टली उस समय हुआ क्या था, भारत को क्या कंसर्न था, नेपाल क्या कह रहा था। तो काफी कुछ जानने को इस वीडियो में। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर study I Q dot com पर जा सकते हैं। जितने भी कोर्सेज हैं, स्टेट पीसीएस, बैंकिंग, सभी कुछ आपको हमारे ऐप पर मिल जाएगा। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है यहाँ पर। जैसा कि मैंने आपको बताया कि KP Sharma Oli के द्वारा कुछ बयान दिया गया है। बेसिकली उन्होंने ये कहा है कि 2015 में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के स्पेशल एनवॉय बनकर S Jaishankar साहब नेपाल आए थे और वहां पर उन्होंने ने, नेपाल के अंदर जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उनके साथ बातचीत की थी और भी लीडर्स के साथ बातचीत हुआ था और उन्होंने एक प्रकार से थ्रेटन किया था, धमकाया था कि आपको ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको अभी के लिए डिले कर देना चाहिए, अपनाना नहीं चाहिए और अगर इसको अपनाया जाता है तो भारत जो है इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो यहां पर सबसे पहला तो आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि अचानक से क्या हुआ है, क्योंकि आपको पता है कि जो KP Sharma Oli हैं वो इस समय प्राइम मिनिस्टर नहीं है, वो प्राइम मिनिस्टर पद के पद से हट हट गए हैं। लेकिन अभी क्या हुआ है कि वो जिस पार्टी से बिलोंग करते हैं, communist party of Nepal UML, उनके द्वारा एक स्टैंडिंग कमेटी बुलाई गई थी। कहने का मतलब यह है कि सितंबर 19 ये नेपाल के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये वही दिन है जहां पर कॉन्स्टिट्यूशन को प्रोमलगेट किया गया था इन द ईयर 2015 और इसी की वजह से यहां पर सितंबर 19 को यहां पर एक प्रकार से मनाया जाता है। तो ये जो स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग वगैरह थी उसके अंदर उन्होंने कुछ डॉक्यूमेंट सबमिट किया, पॉलिटिकल डॉक्यूमेंट, और इसी डॉक्यूमेंट के अंदर उन्होंने ये सारी चीजों के बारे में बताया है कि 2015 में क्या हुआ था। फर्दर आप देख सकते हो उनके जो एग्जैक्ट बयान है उस डॉक्यूमेंट में, ये उन्होंने पूरा पैराग्राफ लिखा है कि यहां पर जो इंडियन डिप्लोमेट है, मतलब कि वो S Jaishankar की बात कर रहे हैं कि वो स्पेशल एनवॉय बनकर आए थे प्राइम मिनिस्टर मोदी के, और उन्होंने यहां पर क्लियरली कह दिया था कि आप इसको अपनाने अपनाते हो तो सही नहीं होगा, इसका नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस होगा। और फर्दर इस डॉक्यूमेंट के अंदर ये लिखा उन्होंने कि भारत सरकार के द्वारा डिससेटिस्फैक्शन एक्सप्रेस किया गया था, मतलब जिस प्रकार का कॉन्स्टिट्यूशन बनकर तैयार हुआ था 2015 में उसको लेकर भारत खुश नहीं था और वो लगातार प्रेशर डाल रहा था सरकार पर कि इसको अडॉप्ट नहीं किया जाए। तो ये डॉक्यूमेंट के अंदर अभी लेटेस्ट जो है उन्होंने KP Sharma Oli ने बयान दिया है। तो अब आपके मन में बहुत सारे अब क्वेश्चन आ रहे होंगे कि 2015 में क्या हुआ था, क्या-क्या चीजें हुई थी, तो वो मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड में ले जाना चाहता हूं। देखिए, नेपाल के अंदर यहां पर कोशिश हो रही थी 2015 के पहले कि किसी प्रकार का संविधान जो है उसको फाइनली लाया जाए ताकि वो सभी पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में एक्सेप्टेड हो। तो फाइनली जाकर सितंबर 2015 में वहां की जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली है उन्होंने इस, इस पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूशन को पास कर दिया था और आगे चलकर उसको प्रोमलगेट कर दिया गया। कहने का मतलब है कि उस समय जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स की बॉडी है उन्होंने इस पूरे संविधान को अपना लिया फाइनली जाकर। और मैं आपको बता दूं, जो दिल्ली है मतलब भारत जो है वो आपका हमेशा से बैक कर रहा था, हमेशा से नेपाल को कह रहा था कि आप, आप इस प्रोसेस को जल्दी बढ़ाइए और किसी प्रकार का संविधान लाइए, क्योंकि भारत भी यही चाहता है कि नेपाल में अगर खुशहाली होगी, वहां पर लोग खुश होंगे तो पूरे रीजन के लिए अच्छा होगा। लेकिन क्या हुआ कि जब ये कॉन्स्टिट्यूशन बनकर तैयार हुआ तब यहां पर भारत को कहीं ना कहीं ये लगा कि इसमें बाकी जो माइनॉरिटीज हैं उसको ध्यान में नहीं रखा गया है और इसकी वजह से बहुत सारा वॉयलेंस हो सकता है। और जाहिर सी बात है कि नेपाल के अंदर वॉयलेंस होगा तो इसका असर आपको डायरेक्टली भारत के अंदर देखने को मिलेगा। तो एक्चुअल में क्या होता है कि जैसे ही इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने इसको पास कर दिया था इस संविधान को, उसके जस्ट दो दिन के बाद S Jaishankar साहब काठमांडू पहुंच गए। मैंने आपको पहले ही बताया था कि यहां पर पीएम मोदी के behest में वो पहुंच गए और उन्होंने नेपाल के प्रेसिडेंट के साथ, प्राइम मिनिस्टर के साथ, बाकी भी पॉलिटिकल लीडरशिप के साथ जो इस कॉन्स्टिट्यूशन से खुश नहीं थे, सभी के साथ यहां पर बातचीत की। और उस समय ऐसा बताया जाता है, जो माहौल था उस समय अगर आप देखोगे तो उस समय ऐसा बताया जाता है कि उन्होंने नेपाल गवर्नमेंट को यह कहा था कि इससे कहीं ना कहीं चीजें ठीक नहीं होंगी, यहां पर आपको फर्दर बातचीत करनी चाहिए सभी पॉलिटिकल पार्टीज के साथ ताकि पूरे मामले को सुलझाया जा सके। तो क्वेश्चन अब यहां पर यह आता है कि प्रॉब्लम क्या थी, मतलब भारत को भी क्या कंसर्न हो सकता है, क्यों वायलेंस हो सकता है। बेसिकली क्या था कि ये जो ये जो पूरा संविधान बनाया गया था उसके अब संविधान में क्या होगा कि जो वहां की पार्लियामेंट है उसमें कितने लोग चुनकर जाएंगे, कहां कहां से चुनकर जाएंगे। तो आपको पता है ना कि यहां पर अलग-अलग एरियाज का जो एरिया है उसको बांट दिया जाता है कि कितने लोग यहां से चुनकर जाएंगे। तो बेसिकली अगर आप देखोगे ना नेपाल के अंदर इसको तीन रीजन में बांटा जाता है। एक बेसिकली माउंटेनियस रीजन कहा जाता है, जो सबसे ऊपर वाला है ना, जो हिमालय पर्वत वगैरह पूरा आपको देखने को मिलता है, ये ऊपर वाला आ, आ, आपका माउंटेनियस रीजन कहा जाता है। फिर जो मिडिल वाला है इसको हिल रीजन कहा जाता है, जहां पर लोग रहते हैं। और जो सबसे नीचे वाला ये जो सदर्न साइड आप देख रहे हो इसको कहा जाता है तराई रीजन। और ये पूरा तराई रीजन अगर आप देखोगे तो भारत के साथ इसकी पूरी बाउंड्री आपको जुड़ते हुए देखने को मिलेगी। तो यहां पर क्या होता है कि तराई रीजन में दो माइनॉरिटीज आपको देखने को मिलेगी, एक है आपका मधेसीज, दूसरा है थारू। इनफैक्ट जो लोग यूपी बिहार वगैरह में रहते हैं उनको पता भी होगा थारू जनजाति के बारे में, उनकी संख्या वहां पर देखने को मिलती है। तो बेसिकली क्या हुआ कि जब ये संविधान अपनाया गया तो थारू और जो मधेसीज हैं, ये जो तराई रीजन में रहते हैं, उनको यहां पर डर लग गया कि इस, इस संविधान के नियम के हिसाब से जो उनका रिप्रेजेंटेशन है, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन है, वो काफी हद तक कम हो जाएगा। मतलब जिस प्रकार से उनको बांटा गया है, यहां पर डिवाइड किया गया है अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी को, इसकी वजह से उनका वोट जो है वो कम करने की कोशिश की जा रही है। कहने का मतलब है कि उनका जो रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए पूरे वहाँ के पार्लियामेंट में, वो नहीं होगा और इसकी वजह से पॉलिटिकल मार्जिनलाइजेशन हो जाएगा इन सभी लोगों का। और इसकी वजह से जैसे ही ये आपका संविधान आया उसके तुरंत बाद से आप देखिए प्रोटेस्ट चालू हो गया था नेपाल के अंदर। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो ये जो मधेसीज और थारू जनजा, जनजाति है उनका टोटल अगर आप पॉपुलेशन देखोगे नेपाल के अंदर तो 40% यहां पर बनाते हैं, ठीक है। और मधेसीज का तो काफी ज्यादा क्लोज रिलेशन है भारत के साथ, रोटी बेटी का रिश्ता कहते हैं ना, वैसा देखने को मिले। मतलब यहाँ पर शादी वगैरह भी काफी ज्यादा होती है भारत की तरफ से और नेपाल, और इन लोग हर दिन यहाँ पर काम करने भी जाते हैं, तो वैसा पूरा रिलेशन देखने को मिलता है। तो ये जो पूरा संविधान जैसे ही आया उसको कुछ घंटे बाद ही यहाँ पर भारत की तरफ से, अब देखिएगा जब भी अगर सपोज नेपाल में संविधान पास हो रहा है, आ रहा है, तो भारत क्या बोलेगा, वी वेलकम एंड बहुत अच्छे अच्छे शब्द का इस्तेमाल करेगा। लेकिन भारत ने उस समय आप देखिए तो क्या जस्ट नोटेड का इस्तेमाल किया गया कि ठीक है आपने संविधान बना लिया, हमने उसको नोट कर लिया, मतलब ऐसा बहुत ज्यादा कॉन्ग्रेचुलेटरी मैसेज वगैरह वो भारत की तरफ से नहीं दिया गया था। और ये साफ तरीके से संकेत जा रहा था कि भारत इससे कहीं ना कहीं खुश नहीं है। भारत का यही कहना था कि इसका जो परिणाम है वो वॉयलेंस हमें देखने को मिल रहा है और इसकी वजह से भारत की जो बाउंड्रीज हैं वो काफी ज्यादा इंपैक्ट कर सकती हैं। और फॉरेन मिनिस्टर ने नेपाल को यही कह दिया कि आप इन सारी चीजों को डायलॉग के माध्यम से वॉयलेंस फ्री जो एटमॉस्फेयर है वहां पर आप चलकर इसको सुलझाने की कोशिश करिए, ऐसा भारत की तरफ से था। अब लेकिन भारत इतना ज्यादा कंसर्न क्यों था? अगर वही चीज मैंने आपको बताया कि इसका परिणाम टेरिटरी पर हो सकता था, लेकिन साथ ही साथ मैं आपको बताऊं तो जब ये पूरा संविधान बनाया जा रहा था तो उस समय भारत को अश्योरेंस दिया गया था कि ये जितने भी कंसर्न है उसको एड्रेस किया जाएगा, लेकिन संविधान जब बनाया गया तो इसको कंसर्न को एड्रेस नहीं किया गया था। और बार बार भारत को यही डर लग रहा था कि उसका जो वॉयलेंस है वो भारत में आ सकता है, क्योंकि 1751 किलोमीटर जो बॉर्डर है वो आपको भारत नेपाल का देखने को मिलेगा। लेकिन यहां पर एक और चीज है कि नेपाल का क्या कंसर्न था उस समय, मतलब नेपाल इसको लेकर क्यों चिंतित था। बेसिकली नेपाल बार बार यही कहता था कि भारत काफी ज्यादा इंटरफेयर करता है उनके डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में, जो कंट्रीज का अफेयर है उसमें भारत जो है इंटरफेरेंस करता है, जो कि नहीं करना चाहिए। और यहां पर उन्होंने यह भी बोला कि जब कॉन्स्टिट्यूशन को ऑलरेडी पास कर दिया गया था तो S Jaishankar साहब को भेजने की वहां पर क्या जरूरत थी। लेकिन मैं आपको बता दूं कि कई सारे लोग ये भी कहते हैं कि एक प्रकार से भारत को एडवांटेज के तौर पर यूज करने की कोशिश करता है नेपाल, जैसे कि अगर जब भी उनको कोई मदद चाहिए होती है तब तो वो अच्छे से बातचीत करता है, लेकिन जैसे ही उसको लगता है कि वो उसके इंटरेस्ट में नहीं है तो वो वहां पर उसको इंटरफेरेंस बता देता है। और आपको पता ही है कि जो चाइना है वो एक प्रकार से इसका फायदा उठाने की कोशिश कर रहा है, जो जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसको और ज़्यादा जो है उसको बढ़ाता है और एक प्रकार से नेपाल नेपाल को पीछे से बैकिंग दे रहा है ताकि वो नेपाल भारत के के खिलाफ यहाँ पर खड़ा हो सके। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। फाइनली कंक्लूजन में हम क्या कह सकते हैं, देखिए कंक्लूजन यही है कि जब से संविधान आया है नेपाल के अंदर 2015 के बाद से नेपाल में जितने भी सरकारें आई हैं उन्होंने बार बार यही प्रॉमिस किया है कि हम अमेंडमेंट लाएंगे ताकि जो ग्रेटर रिप्रेजेंटेशन है मधेसीज का पॉलिटिक्स के अंदर उसको हम बढ़ाएंगे, लेकिन अभी तक ये अमेंडमेंट पास नहीं हुए हैं, तो उनको ये चीज़ करना चाहिए। और ऑब्वियस सी बात है कि ये जो स्टेटमेंट अभी रिसेंट आया है वो वापस से भारत और नेपाल के जो रिलेशन है उसको यहाँ पर फोकस में ला चुका है। और अभी तक भारत की तरफ से कोई प्रक्रिया तो नहीं आई है, लेकिन ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन देखिए, जब भी भारत नेपाल की हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो ट्रीटी ऑफ सुगौली है उसकी चर्चा हमेशा होती है। ये आपका आया था 1816 में, उसी से रिलेटेड दो स्टेटमेंट हैं, बताइए कौन सा करेक्ट होगा। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.